जी नमस्कार किसान भाइयों, मैं कमल चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं Krishi Advice चैनल पर। किसान भाइयों, आज हम एक विशेष विषय पर चर्चा करेंगे जिसे आम किसान भाई कभी भी नोटिस नहीं कर पाता कि वह जो दिन रात अपने खेतों में मेहनत करता है, वो मेहनत करता है और उसको जो उत्पादन मिलता है और उत्पादन मिलता है तो हाँ, आम किसान भाई ये सोचता है कि मुझे जो उत्पादन मिला है वो पर्याप्त है, मेरी मेहनत के अनुसार है, लेकिन वह न जाने क्यों ये सोचता नहीं कि मुझे और भी इससे ज़्यादा उत्पादन मिल सकता है और मुझे इससे ज़्यादा उत्पादन क्यों मिल सकता है, कैसे मिल सकता है, मैं क्या ऐसा कर सकता हूं कि मुझे ज़्यादा और भी उत्पादन मिल सकता है। लेकिन हमारा किसान भाई हमेशा जो है इस गलतफहमी में रहता है कि मैंने जो मेहनत करी है उसके अनुसार मुझे फल प्राप्त हो चुका है, अब इसके अलावा जो है मुझे ज़्यादा मेहनत करने की न ज़रूरत है न उत्पादन लेने की ज़रूरत है। लेकिन किसान भाइयों, आज के इस भाग दौड़ भरी दुनिया में जिस प्रकार हम चल रहे हैं और हमारी आवश्यकताएं बढ़ती जा रही है, उसको मद्देनजर यदि किसान सोचे तो निश्चित ही वो जो रात दिन मेहनत कर रहा है उसके अनुसार उसको जो उत्पादन मिल रहा है वो ठीक है, लेकिन उसको उससे ज़्यादा उत्पादन की ज़रूरत है और ज़्यादा उत्पादन लेना ही पड़ेगा, तभी उसकी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति हो सकती है। तो किसान भाइयों, हम आज एक विषय वस्तु पर चर्चा करेंगे जिसे कभी भी किसान भाई जो है हमारा वो नोटिस नहीं कर पाता है कि मैं ऐसा क्या कर सकता हूं जिससे मुझे अच्छा उत्पादन मिल सकता है। किसान भाइयों, किसान अक्सर ये गलतफहमी में रहता है कि जो मैंने मेहनत करी है उसका 100% परिणाम मुझे मिल चुका है। लेकिन किसान भाइयों, क्या आप ये जानते हैं कि आप ये 100% जो मान रहे हो ये आपकी केवल मेहनत का परिणाम है और इसको 50% ही आप मानो, क्योंकि 50% और आपको अधिक उत्पादन मिल सकता है। बस शर्त यह है कि आपको प्रबंधन सही तरीके से करना है। आप जो भी कार्य कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उसका प्रबंधन सही तरीके से करना है। और ये प्रबंधन के बारे में हम आपको विस्तृत जानकारी देंगे। प्रबंधन के तरीके, यदि किसान ये सोचे कि मैं कितनी मेहनत कर रहा हूं, मैं जो उत्पादन ले रहा हूं वो उत्पादन ले रहा हूं तो उसमें कितनी लागत लगा रहा हूं, क्या मैं जो मेहनत कर रहा हूं, लागत लगा रहा हूं, उससे और भी उत्पादन आ सकता है क्या, इस मैं जो उत्पादन के लिए समय, श्रम और पैसा तीनों खर्च कर रहा हूं तो उसके अनुसार मुझे उत्पादन मिल रहा है क्या, और यदि ये सब के बारे में किसान सोचे और उसको यदि प्रबंधन के रूप में अपनी खेती में अपनाए तो निश्चित ही उसको 50 प्रतिशत से अधिक उत्पादन मिल सकता है। और उसके बारे में कैसे कैसे प्रबंधन और कौन से करना है उसके बारे में हम आपको बताएंगे।